वेल्कम तो मैं चैनल दिप्टी दिपोवल एंसे आठे इंग्लिस ग्रामार में हम नाउन पढ़ देते हैं हमने कल नाउन बहुत अच्छे से समझ लिया था कि नाउन आखिर होता क्या है अगर किसी सेंटम ने से मैं नाउन चाड़ने को मिले तो हम आसानी से चाड़ सकते हैं तो यह रहा नाउन के कितने पार्ट्स होते हैं पांच होते हैं कॉमन प्रॉपर कॉमन प्रॉपर कलेक्टिव मेटेरियल एंड एबस्ट्रेक्ट एबस्ट्रेक्ट ठीक है एबी एस ट्री आरे सीटी एबस्ट्रेक्ट नाउन तो यह होते हैं नाउन के पांच पार्ट आज हम किसका जानेंगे कॉमन का डेफिनिशन जानेंगे कॉमन नाउन को अच्छे से समझेंगे ठीक है कॉमन नाउन किसे कहते हैं कॉमन नाउन क्या होते हैं ओक दूमन क्या नाउन्ट क्या नाउन्स आर दीक aqui तूंगे जैसे कि एक्जाम्पल मालने चिए मैन, सिटी, डे, फेस्टिबल, बुक, फोन, एट्सेक्टरा मैन, सिटी, डे, फेस्टिबल, बुक, फोन मैन, इसमें तह मोडने चिए, मैन जाएं, पुक, इसमें बहुत सारे मैन आ जाएंगे, जाने मोड भध मोडरी चिदी, सारे मेन आ, हो बहुत सारी सीटी मोडरी आ जाएंगे, एक लिए सिटी की तो बात हो नहीं, पूरे एक दिन दा तो बात बोल रहा है, वन दे थोड़ी बोल रहा है, दे यानि बहुत, सारे डेस में आ जाएंगे, संदे मंदे टुईटी जो भी दे हो, फेस्टिबल, एक पर्व की तो बात नहीं कर रहा है, फेस्टिबल बोल रहा है, तो यह आपका common होता है, इस टाइप का, ज हो सकते हैं, people, peoples हो सकते हैं, state हो सकता है, countries हो सकता है, river हो सकता है, seas हो सकता है, oceans हो सकता है, and buildings, things, ये सब जो हैं आपके कॉम morals के examples हैइं छौप एक थिंग्स टो बात हो निरी इसमें बहुत सारे एक जैसे summary सहेम इसलिये बोला गया इक गंठी में तो एक country की बात नहीं हो रही एक नदी की तो बात नहीं हो रही एक लोगों की तो बात नहीं हिए तो ये जो है आपके common noun है ठीक है हम इसी के साथ हमने आज common noun को अच्छे से समझ लिया common noun अच्छे समझ लिया common noun अच्छे अब हम proper noun के उच्छते हैं proper noun के लिए हम next video मिलेंगे तब तक कि लिए video को full watch करे like करे, share करे और please support करे bye bye and thank you